गुड मॉर्निंग फ्रेंड, आज है 29 सितंबर, तो चलिए देखते हैं आज का current affairs. इस Video में State, National और International News कवर किया जाता है। मैं हूं Rashmi सिन्हा। सबसे पहले बताना चाहूँगी आज है वर्ल्ड हार्ट डे और बिल्कुल इस बार का थीम भी बहुत अच्छा है, यूज़ हार्ट टू कनेक्ट। जी हाँ, दिल से दिल को जोड़ें। क्वेश्चन ऑफ द डे देखेंगे सबसे पहले, जो कि कल का सवाल है, इंस्पिरेशन फॉर मैन मिशन किस एजेंसी का है? तो जी हाँ, ये है स्पेस एक्स का। इंस्पिरेशन फॉर मैन मिशन जो है एक मिशन है जो कि स्पेस एक्स ने स्टार्ट किया है, जिसके अंतर्गत सिविलियन यानी आम आदमी स्पेस में जा सकते हैं और इसीलिए ये मिशन स्टार्ट किया गया है। ये मिशन में क्या होगा कि जो भी पर्सन है उनको इस तरह के ड्रैगन कैप्सूल में बैठाया जाएगा और फिर उनको स्पेस घुमाया जाएगा। और कहाँ घुमाया जाएगा ये भी क्वेश्चन आ सकता है। तो वो बहुत दूर नहीं जा रहे हैं, अर्थ के ऑर्बिट में ही ये घूमेंगे। ठीक है, अभी हाल में इंस्पिरेशन फोर हुआ, चार लोगों को सिलेक्ट किया गया, भेजा गया और वो वापस भी आ गए हैं। पूछा जाएगा एग्जाम में क्वेश्चन कि किस रॉकेट के द्वारा भेजा गया, तो वो रॉकेट है फैल्कन नाइन रॉकेट। ध्यान रखें फैल्कन नाइन। आगे बढ़ते हैं, current affairs सीरीज में आपका स्वागत है। Question number one, prime minister of India ने अभी हाल में इनोग्रेट किया है national institute of biotic stress tolerance management. Okay, तो national institute of biotic stress tolerance management inaugurate किया गया है। वो कहाँ इनोग्रेट किया गया है? तो देखिए, ये इनोग्रेट किया गया है रायपुर छत्तीसगढ़ में। रायपुर छत्तीसगढ़ में हमारे प्राइम मिनिस्टर गए थे और वहाँ इनोग्रेट किए थे। क्या इनोग्रेट किए थे? पूरा एक इंस्टीट्यूट जिसका नाम है biotic stress tolerance management institute. इसमें क्या होगा, इसमें उन्होंने बताया कि ये इंस्टीट्यूट जो है क्लाइमेट चेंज के कारण बहुत सारे रिसोर्सेज इम्पैक्ट हो रहे हैं। ऐसे में ये इंस्टीट्यूट ऐसे प्रोडक्ट बनाएगा, ऐसे क्रॉप पैटर्न बता रहा है जिससे क्लाइमेट चेंज का इम्पैक्ट ना हो। और इसी के अंतर्गत 35 क्रॉप वैरायटीज़ इंट्रोड्यूस किए गए हैं। 35 क्रॉप वैरायटीज़ वो ऐसे क्रॉप हैं जो कि क्लाइमेट चेंज से इम्पैक्ट नहीं हो रहे हैं और प्रोडक्शन भी इंडिया में बढ़ेगा। ठीक है, ये जो 35 क्रॉप वैरायटीज़ जो लाया जा रहा है वो बहुत ही हेल्दी होगा, न्यूट्रिशियस होगा और साथ में क्लाइमेट इम्पैक्ट भी उस पर नहीं होगा। जैसे कि गेहूं, rice, baby corn, millet, mustard, soybean, gram, winged bean and faba bean, ये सारे इंट्रोड्यूस किए गए हैं। यहाँ पे नाम है, ठीक है, गेहूं, चावल, उसके अलावा सोयाबीन, इस तरह के क्रॉप ग्रो किए जा रहे हैं। ये क्रॉप बहुत ही यूनिक है क्योंकि ये जो क्रॉप है ना वो आसानी से आयरन और जिंक सॉइल से निकाल सकता है। तो इसीलिए इस क्रॉप को अभी हाल में हमारे प्राइम मिनिस्टर इंट्रोड्यूस किए हैं और हम सबके लिए पैंतीस नए वैरायटी ऑफ क्रॉप लाए गए हैं।
क्वेश्चन नंबर टू पे आते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Jodhpur city knowledge and innovation cluster अभी हाल में इनोग्रेट किया गया है, किसके द्वारा? Jodhpur city knowledge and innovation cluster inaugurate किया गया है vice president of India Venkaiah Naidu के द्वारा। देखिए, वेंकैया नायडू ने स्टैब्लिश किया है जोधपुर सिटी में नॉलेज एंड इनोवेशन सेंटर और इसी के अंतर्गत जोधपुर में ही artificial intelligence of things institute भी बनाया जा रहा है। तो एआई पे तो हम लोग बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, तो उसी से रिलेटेड जोधपुर में स्टैब्लिश किया जा रहा है। क्वेश्चन नंबर थ्री पे आ जाते हैं। Which state Sojat mehndi get GI tag? कौन से State के सोजत मेहंदी को जीआई टैग मिला है? जी हाँ, आपको पता होगा ये मिला है राजस्थान के सोजत मेहंदी को मिला है जीआई टैग। सोजत मेहंदी जो है एक special type of mehndi art है और वहाँ के जो फार्मर हैं वो ग्रो करते हैं इस टाइप की पार्टिकुलर मेहंदी और इसीलिए राजस्थान को दिया गया है जीआई टैग। जीआई टैग दिया जाता है agricultural, natural and manufactural product में, ताकि उस पार्टिकुलर प्रोडक्ट की आइडेंटिटी उस पार्टिकुलर लोकेशन से हो और उस पार्टिकुलर प्रोडक्ट की कॉपी ना हो। क्वेश्चन नंबर फोर पे आएंगे। CSIR Innovation Award 2021 has given to two student by Venkaiah Naidu. Venkaiah Naidu जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने दो स्टूडेंट को अवार्ड दिया है। बहुत इंपॉर्टेंट अवार्ड है CSIR Innovation Award 2021। वो कौन से दो स्टूडेंट हैं? तो देखिए, वो स्टूडेंट हैं अनुषा एंड रक्षिता नायक। अनुषा एंड रक्षिता नायक को मिला है ये award CSIR Innovation Award. CSIR यानी Centre for Scientific and Industrial Research Award. ये जो अवार्ड दिया गया है अनुषा एंड रक्षिता नायक को, ये दोनों ही क्लास टेंथ के स्टूडेंट हैं और इनको ये अवार्ड मिलता है। देखिए, ये अवार्ड क्यों इम्पोर्टेंट है? क्योंकि इन्होंने बहुत ही इनोवेटिव आइडिया लाया था और इन्होंने बनाया था गैस सेविंग किट। ये क्या है? गैस सेविंग किट एक पार्टिकुलर टाइप ऑफ किट है जिससे अगर स्टोव में पानी गर्म होगा स्टोव पे, तो उस पानी गर्म होने के साथ साथ वो खाना भी बना सकता है, यानी एक साथ दोनों काम किया जा सकता है इस पार्टिकुलर स्टोव से, और इसीलिए इनको मिला है ये अवार्ड। इसका नाम है गैस सेविंग किट, जिसके अंतर्गत एक बार में ही पानी और खाना दोनों गर्म किया जा सकता है, बनाया जा सकता है खाना भी, और क्योंकि उसी फ्यूल से पानी को भी गर्म किया जा सकता है।
ठीक है, ये दोनों कनेक्टेड है। क्वेश्चन नंबर फाइव पे आते हैं। Moeen Ali has retired from test cricket, he belongs to which country? अभी हाल में मोइन अली ने रिटायरमेंट ले लिया है टेस्ट क्रिकेट से और वो बिलोंग करते हैं पाकिस्तान से नहीं, वो बिलोंग करते हैं इंग्लैंड से। तो ध्यान रखें, इंग्लैंड के मोइन अली ने टेस्ट क्रिकेट से रिटायरमेंट ले ली है। ये है इनका पिक। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। Centre for excellence on quantum technology has set up at centre for excellence on quantum technology पूरा इंस्टीट्यूट बनाया जा रहा है कहाँ पे? तो ये सेटअप किया जा रहा है आईआईटी दिल्ली में और आईआईटी दिल्ली के अंदर बनाया जा रहा है centre for excellence on quantum technology. Quantum technology बहुत ही लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है और आज वो हर फील्ड में यूज़ हो रहा है, जैसे कि super conducting model, quantum processor, quantum sensing, quantum imaging. सवाल ये उठता है कि क्वांटम टेक्नोलॉजी होता क्या है? क्वांटम टेक्नोलॉजी एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कि आज हर फील्ड में यूज़ हो रहा है, चाहे वो सुपर कंडक्टर बनाना हो, चाहे वो प्रोसेसर बनाना हो। ठीक है, तो ये एक लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है और ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से ही रिलेटेड है। देखिए क्वांटम टेक्नोलॉजी होता क्या है, क्वांटम बिट क्या होता है थोड़ा जानते हैं। जनरली जो जनरल कंप्यूटर था उसमें क्या होता था, क्लासिकल बिट होते थे जीरो एंड वन, बस दो ही होता था, जीरो या वन। क्वांटम बिट क्या होता है, क्वांटम बिट कहता है कि जीरो और वन के बीच में भी बहुत सारी पॉसिबिलिटी है। ठीक है, तो क्वांटम बिट इस ये बात कहता है कि जीरो और वन के बीच में काफ़ी पॉसिबिलिटी। क्वेश्चन नंबर सेवन पे आएंगे। Which country has recently legalise the gay marriage? तो गे मैरिज को लीगलाइज किया गया है अभी हाल में स्विट्ज़रलैंड के द्वारा। देखिए बहुत सारी कंट्री ने लीगलाइज कर दिया गया है। पहली कंट्री जो लीगलाइज की थी वो थी नीदरलैंड, ध्यान रखें। और पूरे वर्ल्ड में काफ़ी कंट्रीज़ हैं जिसने लीगलाइज कर दिया है गे मैरिज, और इसमें ही वेस्टर्न यूरोपियन का ये लास्ट कंट्री है स्विट्ज़रलैंड, जहाँ पे गे मैरिज लीगलाइज हो गया है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस्टेब्लिश किया है बैड बैंक, इसका क्या नाम है? Bad bank government of India ने इस्टेब्लिश किया है, इसका नाम है डेप्ट resolution company limited. Debt resolution company limited. अब ये क्या है थोड़ा जानते हैं। देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक बैड बैंक बनाया है, नाम इसका बैड बैंक है लेकिन इसके बहुत सारे यूज़ हैं। जैसा कि कल भी मैंने बताया था एनपीए के बारे में। क्या होता है कि बैंक से बरोवर लोन लेते हैं, ठीक है, कि हमें पैसे दीजिए, बैंक उन्हें लोन देता है लेकिन वो लौटा नहीं पाते। ऐसे में एनपीए क्रिएट होता है और इसी एनपीए को कम करने के लिए गवर्नमेंट बना रही है बैड बैंक। ये बैड बैंक क्या करेगी? बैड बैंक जो है वो बोरोवर से लोन कलेक्ट करेगी। ठीक है, तो बैड बैंक काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है और याद रखिए इसका नाम क्या रखा गया है, डेप्ट रेजुलेशन कंपनी लिमिटेड।
आज का सवाल देखते हैं, Antyodaya scheme is related to. Antyodaya scheme काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, ये किससे रिलेटेड है? इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं और Video अच्छा लगे तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। और थैंक यू सो मच।